नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। राज्यसभा चुनाव का बिगुल अब बज चुका है। बिहार में 5 सीटों पर राज्यसभा चुनाव के लिए तारीख का ऐलान हो गया है। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार राज्यसभा चुनाव का विस्तृत कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। इसके मुताबिक इस चुनाव की अधिसूचना 24 मई को जारी की जा चुकी है। साझा जानकारी के अनुसार 31 मई तक नामांकन दाखिल किया जा सकेगा। वहीं 10 जून को राज्यसभा के लिए मतदान कराया जाएगा। बिहार में जिन सीटों पर चुनाव का आयोजन होना है, उन 5 राज्यसभा सांसदों का कार्यकाल 7 जुलाई को खत्म हो रहा है। यानी कि बिहार से राज्यसभा की 5 सीट खाली हो रही है। 7 जुलाई को जिन सांसदों का कार्यकाल खत्म हो रहा है, उसमें गोपाल नारायण सिंह और सतीश चंद्र दुबे, राजद की तरफ से मीसा भारती और जदयू से आरसीपी सिंह का नाम शामिल है। वहीं इसके अलावा पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव की सीट पर भी चुनाव होना है। वहीं Jharkhand की भी 2 सीटों पर मतदान होने वाला है। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार इस बार राज्यसभा की 57 सीटों के लिए चुनाव की तारीख का ऐलान कर दिया गया है, जो कि कुल मिलाकर 15 राज्यों की सीटें हैं। इनमें Andhra Pradesh, Bihar, Chhattisgarh, Jharkhand, Karnataka, Madhya Pradesh, Maharashtra, Odisha, Punjab, Rajasthan, Telangana, Uttarakhand और Uttar Pradesh शामिल है। चुनाव का नोटिफिकेशन 24 मई को जारी होगा। पर्चा की जांच 1 जून को होगी। वहीं नाम वापसी की तारीख 3 जून को है। सभी सीटों के लिए 10 जून को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक वोटिंग होगी। शाम 5 बजे से मतगणना कर परिणाम घोषित किए जाएंगे। बिहार Jharkhand की ये सभी सीटें राजनीतिक नजरिए से भी बेहद ही अहम मानी जा रही है। केंद्रीय कैबिनेट में जदयू कोटे के एकमात्र मंत्री आरसीपी सिंह का कार्यकाल जुलाई में पूरा होने वाला है। राजद चीफ लालू प्रसाद की बेटी मीसा भारती के साथ ही भाजपा के 2 सांसद गोपाल नारायण सिंह और सतीश चंद्र दुबे का कार्यकाल भी पूरा होने वाला है। शरद यादव की सीट लंबे समय से खाली पड़ी हुई है। जदयू कोटे से राज्यसभा सदस्य किंग महेंद्र के निधन से खाली सीट के लिए भी चुनाव जल्द ही होने वाले हैं। जिन्हें नहीं पता उन्हें हम बता दें कि किंग महेंद्र का निधन पिछले साल दिसंबर में हो गया था। वो साल 1985 से लगातार राज्यसभा सदस्य थे। वो बिहार के बड़े उद्योगपति भी थे, जिसके बाद अब सबकी नजर राज्यसभा चुनाव पर टिकी हुई है, क्योंकि इसमें कई सीटों पर बड़े बड़े दिग्गज मौजूद हैं। उम्मीद है कि चुनाव का सफलतापूर्वक आयोजन तय समय पर हो जाएगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।